अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख, मैं कर्नाटक से बात कर रहा हूँ, मेरा नाम अकरम है। आ, मेरा सवाल यहाँ पे ये है कि प्राइवेट कंपनी से प्राइवेट ATM Machine Lagana Kaisa Hai? आ, मतलब इंडिया में तीन या चार कंपनी ऐसे हैं जो थर्ड पार्टी का काम करते हैं, वो तो मशीन लगवा के देती हैं और मेंटेनेंस सब हमें करना पड़ता है, और डेली का जो पैसा एटीएम में डालना पड़ता है कस्टमर वो रिसीव करने के लिए, वो लोग वो पैसा भी आ, हमारे को ही डालना रहता है। जितना भी ट्रांजैक्शन पर डे में होता है वो हर ट्रांजैक्शन पे 8.5 रुपीज़ हमें कंपनी कमीशन के तहत देती है। तो ये क्या सही है शेख? क्या एटीएम लगवा सकते हैं हम इस तरह? जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
ये एक भाई हैं जो कह रहे हैं कि ATM Machine लगा सकते कि नहीं, कोई प्राइवेट कंपनी है इनको ये ऑफ़र कर रही है, या इनको कैश वैश डालना पड़ेगा, इनको बहुत सारे उसमें काम करने पड़ेंगे, तो लगवा सकते ही नहीं। तो देखिए एटीएम से आपकी यही मुराद है ना कि वो जो बैंक का एटीएम होता है जिसमें पैसे निकालते हैं, तो ये बैंक का एक पार्ट है, बैंक का एक हिस्सा है, बैंक का एक शोबा है। और जाहिर सी बात है कि ये सब बैंक सूद पे चलते हैं, तो आप ऐसा एटीएम नहीं लगा सकते। सूद के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सख्त वईदें हैं। अल्लाह ताला ने कहा कि जो सूद लेना देना नहीं छोड़ता वो अल्लाह से जंग के लिए तैयार है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अस्सब अल-मुबिक़ात यानी जो सात बड़े बड़े गुनाह हैं, बहुत बड़े बड़े गुनाह हैं, यानी कबीरा से भी बड़े गुनाह, अकबरुल कबाइर, उसमें सूद को गिनाया है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नसी वगैरह की रवायत है, नबी रहमत ने लानत भेजी है। अल्लाह के नबी ने कहा कि सूद खाने वाले पर, खिलाने वाले पर अल्लाह की लानत हो, और सूद जो लिखता है उस पर भी अल्लाह ताला की लानत हो। यानी सूद की जो मालूमात लिखता है या जो लेन देन है उसको लिखता है उस पर भी अल्लाह ताला की लानत हो। हत्ता कि कहा जो गवाह बनता है उस पर भी अल्लाह ताला की लानत हो। तो एटीएम इसी सूदी सिस्टम का एक हिस्सा है, तो आप उसमें अपनी खिदमात पेश कर रहे हैं तो इसके लिए जवाज़ की कोई गुंजाइश नहीं। ये देखिए बैंक वगैरह में जो सूदी बैंक है उसमें अकाउंट खुलाना भी जायज़ नहीं है। कुछ उलमा ने जो इजाज़त दी है वो मजबूरी की सूरत में है कि उसके बगैर चारा कार नहीं है, लेकिन मजबूरी सिर्फ वहीं तक का है कि आप उससे जुड़ गए। लेकिन आप कोई सूदी बैंक खड़ा कर दें, सूदी बैंक का कोई सिस्टम है उसको आप उस पर काम करने लग जाएं, तो इसकी इजाज़त नहीं, क्योंकि आपको इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये जो एटीएम वगैरह का मामला है ये बैंक से जुड़ा हुआ मामला है, ये सूद से जुड़ा हुआ मामला है। इस्लाम में सूद की कोई भी गुंजाइश नहीं है और आप इसके लिए मजबूर नहीं हैं। यानी आप अगर ATM Machine नहीं लगाएंगे तो आपका कुछ बिगड़ नहीं जाएगा, आप इसके लिए क़तअन मजबूर नहीं हैं, इसलिए इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें। iPlus TV को जरूर डोनेट करें।